नमस्कार आप देख रहे हैं खबर मेडिया दोस्तों पिछले दिनों सिल्पा सेट्टी और राजकुंद्रा का मामला सामने आया था जिसमें हम सभी ने देखा था कि कैसे राजकुंद्रा के उपर पोर्नोग्राफी का मामला बहुत तेरी से उच्छाल मार रहा था और जिसकी वज़़े से सिल्पा सेट्टी राजकुंद्रा की बहुत बढ़नामी हुई थी और लगबग राजकुंद्रा को एक महिने तक जेल में और इन्वेस्टिकेशन में सनलित रहना पड़ा था लेकिन आप सभी को पता होगा कि अब सिल्पा सेटी ने राज कुंद्रा का साथ पूरी तरह से छोड़ दिया है और ऐसा लग रहा है कि सिल्पा सेटी ने राज कुंद्रा से तलाग भी ले लिया है लेकिन इस वीडियो में जो खबर आपके लिए लेकर के आया हूँ इससे अगर आप भी राज कुंद्रा के फैन हैं या फिर राज कुंद्रा को पसंद करते हैं या फिर फॉलो करते हैं तो विश्वास करिए आप सभी को एक बहुत बड़ा जटका लगने वाला है कैसे अब राजकुंद्रा ने एक और बड़ा कदम ठा लिया जिससे राजकुंद्रा के फैंस रह गए हैरान जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक देखेगा दोसों सिलफा सेटी के पती राजकुंद्रा ने इंस्टाग्राम और ट्विटर अकाउंट डिलिट किये लगतार सोसल मीडिया पर एक्टिव रहने वाली और त्रहत रहं के पोस्ट सेयर करने वाली बॉलिवूड एक्ट्रेस सिलफा सेटी के विजनसमेन पती राजकुंद्रा ने अब अपने ट्विटर और इंस्टाग्राम एकाउंट डिलिट कर दिये हैं राजकुंद्रा को जुलाई में पोर्नोग्राफी के एक मामले में गिरफतार किया गया था और करीब दो महिने जेल में बिताये थे जेल से छूटने के बाद से बिजनसमेन राजकुंद्रा सारवजनिक रूप से नहीं दिखे जब एक्ट्रेस सिलपा सेटी बच्चो वियान और समीसा के साथ अली बाग जाती मिली सिलपा सेटी के बिजनसमेन पती राजकुंद्रा के सोसल मेडिया ट्विटर और इंस्टाग्राम एकाउंट अब नजर ही नहीं आ रहा है यानि कि अब ये जो राजकुंद्रा है ये पूरी तरह से गायब हो चुका है ऐसा लग रहा है कि ये भागने की भी फिराक में हो सकता है क्योंकि इंस्टाग्राम अपने तमाम सोसल मेडिया अकाउंट को डेट कर देने का मतलब है कि ये जो इंवेस्टिगेशन थी सायद कहीं न कहीं सकतो जाएगा कि ये बचने की कोसित तो नहीं कर रहा या फिर इसके दिमाग में ऐसा क्या चल रहा है जिसकी वएसे इसको इतना बड़ा कदम उठाना पड़ा है एक्ट्रेस सिलपा सेटी के पती और बिजनसमेन राजकुंद्रा को पॉर्णोग्राफी के एक मामले में जमानत मिल गई है पॉर्णोग्राफी के एक मामले में दो महिने जिल में विताने के बाद आखिरकार राजकुंद्रा 21 सितंबर को घर पहुँच गया मजिस्ट्रेट कोट ने राजकुंद्रा को 50,000 रुपए के मुशलके पर जमानत दे दी राजकुंद्रा पर असलिल सामगरी बनाने और उसे OTT प्लेटफॉंग पर रिलीज करने का भी आरोप है राजकुंद्रा को 19 जुलाई को पूष्टाज के बाद गिरफतार किया गया था अपने पती राजकुंद्रा को जमानत मिलने के बाद पतनी सिलपा सेटी ने एक सोसल मेडिया इंस्टाग्राम इस्टोरी में एक उधारन साजा किया जिसमें उन्होंने लिखा इंदर धनूस की उपस्तिती इस बात का परमाण है कि एक बुरे तुफान के बाद भी सुन्दर चीजे देखी जा सकती है गौर तलब है कि पुलिस द्वारा राजकुंदरा के खिलाब चार्ट सीट दाखिल करने के बार सिलपा सेटी वैस्टनो देवी मंदिर के दर्सन करने गई थी राजकुंदरा को 19 जुलाई को गिरफ्तार किया गया था ऐसा लगता है कि राजकुंदरा जेल से बाहर आते आते काफी वजन घटा चुके थे साथी उनकी सफेद दाड़ी भी बढ़ चुकी थी सूत्रो ने सिलपा सेटी ने रवी नाम का एक वैक्ती जेल के अंदर गया और अपने साथ राजकुंदरा के लिए नए कपड़े लेकर के आया था तो राजकुंदरा ने जο बड़ा एक्सन लिया है इसके बाद हंगामा मत चुका है और कहा जा रहा है कि राजकुंदरा के मन में जरुर कोई न कोई बढ़ी साजिस है तो यही था वीडियो में वीडियो को लाइक करना इसे सेर करना और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना धनिवाद